5, 4, 3, 2, 1.
Hypersonic technology demonstrator vehicle, ये कोई छोटी मोटी बात नहीं है। ये भारत का एक और पराक्रम है। ये आत्मनिर्भर भारत की बहुत बड़ी निशानी है। ये भारत का गर्व है कि हमारे अपने ही वैज्ञानिकों ने ये महारत हासिल कर ली है। HSTDV यानी हाइपरसोनिक टेक्नोलॉजी डेमोन्स्ट्रेटर व्हीकल, इसका सफल परीक्षण करके। ये इतनी बड़ी उपलब्धि है कि इसकी जानकारी खुद देश के रक्षा मंत्री ने दी है कि DRDO ने स्क्रैमजेट प्रपल्सन सिस्टम के इस्तेमाल से हाइपरसोनिक टेक्नोलॉजी डेमोन्स्ट्रेटर व्हीकल की टेस्टिंग का कमाल कर दिखाया है। खास बात यही है कि इस स्क्रैमजेट प्रपल्सन सिस्टम को पूरी तरह से देश में ही विकसित किया गया है। खुद DRDO ने इसे भारत के लिए ऐतिहासिक मिशन बताया है। ये भारत की कितनी लंबी छलांग है, इसका अंदाजा आप खुद लगाइए कि अमेरिका, रूस और चीन के बाद दुनिया में भारत ही ऐसा चौथा देश है जिसके पास हाइपरसोनिक टेक्नोलॉजी है। ओडिशा के बालासोर स्थित APJ Abdul Kalam testing range से इसका शानदार सफल परीक्षण किया गया। स्क्रैमजेट एयरक्राफ्ट अपने साथ लॉन्ग रेंज और हाइपरसोनिक क्रूज मिसाइलें ले जा सकता है। इसकी रफ्तार मैक 6 है। मैक 6 यानी आवाज से भी 6 गुना ज्यादा तेज। मतलब ये दुनिया के किसी भी कोने में दुश्मन के ठिकाने को घंटे भर के भीतर निशाना बना लेगा। आम मिसाइलें बैलिस्टिक ट्रेजेक्टरी फॉलो करती हैं। इसका मतलब होता है कि उनके रास्ते को आसानी से ट्रैक किया जा सकता है। इससे दुश्मन को तैयारी और काउंटर अटैक का मौका मिलता है। जबकि हाइपरसोनिक वेपन सिस्टम कोई तयशुदा रास्ते पर नहीं चलता। इस कारण दुश्मन को कभी अंदाजा भी नहीं लग पाता कि उसका रास्ता क्या है। स्पीड भी इतनी तेज है कि टारगेट भी इसके बारे में कुछ समझ नहीं पाता। यानी सारे एयर डिफेंस सिस्टम इसके आगे पानी भरेंगे। सोचिए क्या होगा जब इस तकनीक के इस्तेमाल से भारत की मिसाइलों की स्पीड आवाज से भी 6 गुना ज्यादा तेज हो जाएगी, क्योंकि दुनिया के किसी देश के पास फिलहाल ऐसा डिफेंस सिस्टम नहीं है जो इसका तोड़ दे सके। अमेरिकी रक्षा विभाग पेंटागन इस पर रिसर्च जरूर कर रहा है।
HSTDV का भविष्य में न केवल हाइपरसोनिक क्रूज मिसाइल बनाने में इस्तेमाल होगा, बल्कि इसकी मदद से काफी कम खर्चे में सैटेलाइट भी लॉन्च की जा सकेंगी।